स्वागत है दोस्तों आपका आपके अपने ही यूट्यूब चैनल पर। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और कमेंट ले लेते हैं। कमेंट है सिराजुद्दीन जी का, ये लिखते हैं, सर जी कैसे कंफर्म होगा कि लोड सेल ख़राब है? ये पिछले वीडियो का ही कमेंट है। तो देखिए सिराजुद्दीन, वैसे लोड सेल कैसे टेस्ट करते हैं, लोड सेल कैसे चेक करते हैं, कैसे रिपेयर करते हैं, ये सभी चीज़ें वैसे बता रखी है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपके पास दो weight machine है तो आपको करना क्या होगा, इसके कनेक्शन जो weight machine आपकी सही है इस वाले के कनेक्शन उसमें कर दीजिए और ये कंफर्म हो जाएगा कि हमारा जो है लोड सेल ही ख़राब है या क्या। और बाकी आप मल्टीमीटर से भी चेक कर सकते हैं। अगला कमेंट लेते हैं, Tech Abhijit जी का, लिखते हैं व्हाट इज़ फंक्शन ऑफ उनतीस पचास। तो देखिए जो हमारा motherboard है उसमें हमारी रिक्वायरमेंट के हिसाब से ही कंपोनेंट लगे होते हैं। कि जैसे मैं आपको बताऊंगा, हमारी बैटरी सिक्स वोल्ट की है तो बैटरी को चार्ज होने के लिए कितने वोल्टेज चाहिए मैंने आपको बता रखा है, साढ़े सात के आसपास। और हमारा ट्रांसफार्मर जो देगा वो बारह वोल्ट देगा। ब्रिज रेक्टिफायर बना है तो भी बारह रहेगी। उसको हम सात, साढ़े सात या आठ कैसे करेंगे, तो वहाँ पे क्या करेंगे, अठहत्तर जीरो आठ लगा देंगे। तो इससे हमारी वोल्टेज जो निकलेगी आउटपुट में वो आठ वोल्ट निकलेगी। फिर जो हमारे कंट्रोलर हैं, आईसी हैं, इनकी ऑपरेटिंग वोल्टेज है फाइव वोल्ट। तो अगर हम ये उनतीस पचास ना लगाए तो हम हमें जो मिलेगी वो मिलेगी साढ़े सात वोल्ट। तो ये हमारी आईसी के लिए सही नहीं रहेगी। हमारी ऑपरेटिंग है फाइव वोल्ट, तो उसके लिए क्या करेंगे कि एक पाँच वोल्ट के लिए हम एक कंपोनेंट यूज कर लेंगे जिससे हमें आउटपुट में केवल और केवल फाइव वोल्ट मिले। तो ये इस जो आपने लिखा है उनतीस पचास का फंक्शन क्या है, तो यही है, ये पाँच वोल्ट के लिए लगा है क्योंकि जो वोल्टेज आ रही है वो साढ़े सात आ रही है, जो हमें नहीं चाहिए, हमें चाहिए पाँच वोल्ट। अगला कमेंट लेते हैं अभिनव जी का, ये लिखते हैं सर जी कांटा स्टार्ट होता है, प्रोसेसिंग में जीरो आने से पहले फिर से रिस्टार्ट हो जाता है, इसका सॉल्यूशन कृपया बताएं। तो देखिए सबसे पहले तो आपको वोल्टेज चेक करनी पड़ेगी, ये वोल्टेज का ही इशू रहता है और कई बार कंट्रोलर भी इंटरनली ख़राब हो जाता है तब भी वो इसी तरीके का मिसबिहेव करता है। एक तो आपको कंट्रोलर चेंज करके देखना है और उससे पहले आपको वोल्टेज चेक कर लेनी है, बैटरी की वोल्टेज भी चेक कर लेनी है और कंट्रोलर पे भी प्रॉपर जारी है या नहीं ये भी आपको चेक कर लेना है। आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाएगा। वीडियो में यहाँ तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।